राजिस्थान ने कॉंग्रे सद्धिक्ष को लगाया फोन, तलमिला उठे मोधी और शाहा मनिपूर में हो रहे हिंसा पर इस समय संसद में सत्ता पक्ष और विपक्ष आमने सामने है एक तरफ विपक्ष मणिपूर के मुद्दे पर प्रधान मंत्री के बयान पर अड़े हुए हैं वहीं सत्ता पक्ष संसद ना चलने देने के पीछे विपक्ष को जम्यदार बता रहा है अब संसद को चलाने के लिए रच्शमंत्री और लोकसबा के उपनेता राजनाथ सिंग ने गतिरोत को खत्म करने के लिए कॉंग्रे सद्धिक्ष तथा राज्यसबा में नेता प्रतिपक्ष मलकारजुन खरगे से फोन कर मदद मांगा है सुप्रियशनेत ने ट्वीट किया राजनाथ सिंग जी ने कल रात कॉंग्रे सद्धिक्ष खरगे जी को फोन कर सदन में गतिरोत के बारे में बात की कॉंग्रे सद्धिक्ष ने साफ तोर पर कहा कि हम सदन में विस्त्रित चर्चाचा आते हैं रोज इस बारे में नियम दोसर संसेट के अंतगत नोटिस भी दे रहे हैं क्योंकि मनिपूर में हो रही हिंसा को बरदाश्ट नहीं क्या जा सकता प्रिधान मंत्री जी को सदन में आगर बयान देना चाहिए मनिपूर में दो महिलाओं को निर्वस्त कर खुमाई जाने का वीडियो गद बुद्वार को सामने आने के बाद राजी में पहारी शेत्र में तनाव व्याप्त हो गया आधिकारियों ने बताया कि ये वीडियो चार माई का है मनिपूर में अनुसूटी जनजाती का दरजा देने की बहुत संख्याक मेटी समुदाई की मांग के विरोध में पहारी चिलो में तीन माई को आधिवासी एक जुड़ता मार्च के आयुजन के बाद राजी में भढ़की ज्वाती हिंसा में अब तक 160 से ज्यादा लोगों क मौत हो चुकी है खलाल आप इस खबर के बारे में क्या सोचते हो समझते हमें कमेंट करके जरूर बताइए न्यूस डेस्क से प्रिया